हाय गाइस, आज हम बनाएंगे मूंगलेट, वो भी बिल्कुल karol bagh स्टाइल। ये बहुत ही फेमस vegetarian डिश है जो कि काफ़ी हेल्दी, टेस्टी और क्विक रेसिपी है। ये एक इंस्टेंट रेसिपी है जो कि हम झटपट बना के खा सकते हैं और काफ़ी अच्छा ऑप्शन है फॉर लंच और ब्रेकफास्ट। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने 15 मिनट moong dal को भिगोकर उसका एक स्मूथ पेस्ट बना लिया है मिक्सर ग्राइंडर में। पेस्ट में अब अपने इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें डालेंगे 2 चम्मच चावल का आटा जो कि इसको क्रिस्पी बनाने में हेल्प करेगा, आधी बारीक कटी प्याज, आधा बारीक कटा टमाटर, आधा बारीक कटा शिमला मिर्च, आधी छोटी चम्मच नमक, एक पिंच हल्दी, एक पिंच लाल मिर्च, आधा चम्मच jeera, एक पिंच Garam masala, थोड़े मसालेदार टेस्ट लाने के लिए, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक पैन में एक चम्मच ऑयल को हीट करेंगे। उसके बाद ऑयल को हीट होने के बाद फ्लेम को लो रखें और अपना जो पेस्ट है उसको स्प्रेड आउट करें। अच्छे से चारों तरफ इसको फैला दें और उसके बाद हम इसको पकने देंगे। डेढ़ से दो मिनट ढककर पकने के बाद इसके ऊपर हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ढककर फिर से पकाएंगे। अब ये पूरा नीचे से पक चुका है, इसको फ्लिप करेंगे और दूसरी साइड से भी पकाएंगे। थोड़ा सा साइड से ऑयल ऐड करेंगे ताकि फ्लिप की हुई साइड भी अच्छे से पक जाए और उसमें ऑयल जाए तो क्रिस्पीनेस आएगा। तो मूंगलेट हो चुका है तैयार, दोनों साइड से पक चुका है और एकदम फ्लफी दिख रहा है ऑलरेडी हमको। सो तैयार है हमारा मूंगलेट। इसको आप चटनी मायो के साथ सर्व कर सकते हैं। ऊपर से Butter डाल के इसको सर्व करें, बहुत ही टेस्टी है। Thank you for watching.